तक्रीबन दो सदियां वाद महराजा दलीप सिंग नू याद गीता जा रहा है पंजाबी सिंगर दिवलो गाए गाने विच्छा महराजा दलीप सिंग ते उगाथा ब्यान कीती गई है जिसने प्राने जखम अले कीती है प्राणे जख्मा तो पाव है कि ओ सिख राज जिसनू गल्त तरीके नल हत्यों ली अंग्रेज ने जिस तरीके नल जोर जमाईश कीती जिस तरीके नल कतल उगारत पंजाब देविच कीती ओतियास वी बखुबी टंगल उसनू ब्यान करदा है महराजा रंजीत सिंग दी मौत तो बाद हलात डामा डोल सी पंच साल दी उमर सी उसनू संगासंते बठाया गया ता अंग्रेज विच कब रहाटे सी के पंजाब दे कपजा किस तरीके नल कीता जाए ता पंजाब दे विच्छा वड़ी चर्चा उस्वेले होई जोदो महराजा रंजीत सिंग दे तुरजान तो बाद है महराणी जंदा जड़ी के महराजा रंजीत सिंग दी सब तो छोटी रानी सी जिसनू के रानी दा खताब भी मिले होया सी सो ओस नू सरप्रस्त बनाया गया महराणी जंदा जिसनू के रानी मा कैके भी ओस विले ओस दे राज विच पुकारे जंदा रहा ता जुदों सरप्रस्ती महाराणी जिन्दा दे अत्वी चाई ता राजदे अंद्रों वजीरा ने ते राजदे बाहर बैठे लोका ने इस चीज़ दा वरोध कीता ता एस वरोध दा फाइदा अंग्रेज ने चुकिया बरतानिया हकूमत ने पंजाब दे कपजा करन दे ले किस तरीके नाल पंजाब चा ओ लोक चटकाउने शुरू कीते जिडे महाराणी दे अडवाईजर सी सलाकार सी जिना दी मदद नाल महाराणी वड़े कदम अपने कार्ज का लविच चुक दी रही पर महाराणी ते तशदत अंग्रेजन किस तरीके नल कीता जदों महाराजा दलीप सिंग नू संग आसन दे बठाया गया उस दी उमर छोटी सी उस दी उमर छोटी हों दे बाब जुद वख वख जिडिया उजंगा लड़िया गईया सो सब तो पहली जे अंग्लो सेक युद दा सी जिकर कर गये तो हो ठारा सो उननाजा दे विच लड़ी गई हालांक उस युद विच्छा नमोशी इस तरीके इनल होई के वड़ा नुकसान खालसा दरवार दी राजदा होया दसल महराजा दलीपा जड़ा के बहुत छोटी उमर दा राजा सी छल कप्ट करके उस बच्चे तु राज खोले आ गया ता ग्रेजान दी मांग की सी वैरोवाल संदी ते दस्खतों करवाना चौन दे सी ते लहौर दे वेच बरतान भी फोज दी तैनातियों करना चौन दे सी जेडियां के महाराणी जंदा नू गल्ला कबूलनी सी ऐसे करके महाराणी नू लहौर दे किले विच कैदियां वांग कैद कर देता माड़ा सलूक होंदा सी ता फिर पंजाब दे विच्छा चर्चा हलांके बाहर खाते भी हुई के महाराणी नाल माड़ा सलूक कीता जन्दा हालांके ग्रेस चौनदा सी कि तेज सिंग नादे वजीर नु पद्वी देखे महाँ राजा दिलीप सिंग तो टिका करण करवा ले जावे पहला ले समय दे वेच जदों एक राजपाग दूजे दे हत चाज़नादा सी उस विले टीका कर्ण कीता जानदा सी एक दूजे दे टीका लगाए जानदा सी महाराणी ने इस चीज़ दा भी काफी व्रोध कीता तक कतल बहुत हुए महाराज दे वड़े पतर खडग सिंग प जिड़े स्ट्रेटजी इस सरकार्च कड़ा कर दे कि में पंजाब दिविच्छा राज करना है ता महाराणी जिंदा नो लहौर च रख्या गया लहौर तो बाद यूपी शिफ्ट कीता गया क्योंकि पंजाब च इंग्रेजा नो कबरहाट सी के दलीप सिंग दी माता ने पंजाब की रख्या जानदा तर्जान तो बाद उसने परवार नल तक का हुए हालांके महारानी जिंदा जड़े यूपी दी जेल फरार हुए फरार होंड तो बाद नेपाल दा रूह कीता गया नेपाल पहुंच के ओथों के परदान-मंतरी ने विए उन्होंने शरण दिती सी सो यह बहुत बड़ा चैलंज ब्रिटेन सरकार दे लेई सी के नेपाल दे वजीर आजम ने महाराणी नू शरण देती है हालांके उना ने उथे पहुंच के वकवक सेल जड़े स्थापत कीते महाराणी ने लीप सिंग नाल रापता कायम करन ली अमर सा रते पटना द जेल विच बंद कीता ता राणी ने शेर सिंग अटारी वाला नू चठियां पेजियां चठियां पेज की केहा के पंजाब दे विच हलात माडे ने खून जो दो खौल लेया ता एक जंग दा होर अलान होया जड़ी इंग्रेजान लड़ी जानी सी पर गुलाब सिंग ब्रिटेन सरकार ने महाराजा रंजीस सिंग दी छोटी राणी महाराणी जंदा ते ओस दे स्पोतर दलीप सिंग नू इंग्लैंड पे जंदा फैसला कर लिया त्योंकि मौल्क ज अंग्रेजान लागदा सी के महाराजा दा परवार मौल्क वरोदी गतिविदियां कर रहे ह ते ने महाराधा यह जंदाा लंडन चले जान देने जो तो ऐसमटे लेए देख्या के महाराजा दिलीपसिंग ते से रत्य कहन में ता फिर महाराणी जंदा ने अतराज पर गड़ कीता कि पत्त तेरे सरतेवाल सी तेरे सरते जुड़ा सी तुँ एक राज आएं तेरे नाल छल कप्ट करके एंग्रेज ने राज खोया ता उस वेले महाराजा दिलीप सिंग काफी प्रवावित होया महाराजा दिलीप सिंग ने मुड़तो सरतेवाल रखे केस रखे ते फिर जदो महाराणी जंदा दा देहांत होया ता महाराणी जंदा दी आखरी खोयाश सी तो उस दा अंतिम सस्कार पंजाब चु होगे अंग्रेज अफसर ने जा ब्रेटिन सरकार ने उस वेले इस चीज़ महाराणी जंदाद दी जंदा करते होता है कि और डराज उस चल्च करके खोगे गांकरतो दी ह्ता ना चला जारुए